नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों देखिए, आज हमने इस speaker में एक ऐसा स्विच लगाया है देखिए, और इस स्विच को लगाने से आपको अपने जो Bluetooth speaker है उसमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर अब जैसे कि हमने इसे ऑन कर रखा है, ये देखिए जैसे कि ये अभी ऑन है हमारा, तो ये देखिए मैं इसे ऑफ़ कर देता हूँ पहले, ये देखिए ऑफ और ये मैंने ऑन करा तो ये ऑन नहीं होगा। ऑन कब होगा? जब हम इसका ऊपर वाला बटन दबाएंगे, ये सिंगल वाला। तो यहाँ पर देखिए हमने सिंगल बटन दबाया, ये देखिए ये हो गया चालू,
Welcome to the world of you and I.
ये चालू हो गया। अब यहाँ पर ये कैसे काम कर रहा है, अब यहाँ पर ये कैसे काम कर रहा है कि इसके अंदर जो है जो सिंगल battery है वो चल रही है, और जैसे ही हम इसको नीचे वाले पे प्रेस करेंगे, ये देखिए तो यहाँ पर दोबारा चालू होगा ये।
Bluetooth mode.
अब यहाँ पर क्या हुआ कि जो हमारी दूसरी वाली battery है अब वो कनेक्ट हो
Welcome to the world of you and I.
Bluetooth mode.
गई। तो मैंने इसमें क्या करा है दोस्तों, दो battery लगा दी है। अब दोनों battery क्या होगा कि जब ऊपर वाला बटन दबाएंगे तो पहली battery चलेगी, जब वो पूरी तरीके से डाउन हो जाएगी तो हम क्या करेंगे, दूसरी वाली battery को लगा के यहाँ पर दूसरी भी चला सकते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, जैसे कि हमने जब इसे चार्जिंग पे लगाएंगे तो चार्जिंग पे लगाने पे क्या होगा, पहले हमें ऊपर साइड में करके पहले हमें पहली वाली battery को चार्ज करना होगा, और जब दो से ढाई घंटे वो चार्ज हो जाएगी फिर हमें नीचे वाली battery को चार्ज करना होगा। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर दो battery को कनेक्ट करा है। और देखिए ये यहाँ पर मैंने आपको जो है अभी तक किसी भी वीडियो में ये स्विच आपको इस तरीके से लगा के नहीं दिखाया है। तो मैंने ये इसलिए लगा के दिखाया कि बहुत से भाई जो हैं कहीं इसको लॉन्ग दो से चार घंटे पाँच घंटे बजाना चाहते हैं तो वहाँ पर क्या करते थे, वो battery को पैरेलल कर देते थे। लेकिन पैरेलल से क्या होता है कि बैकअप बढ़ जाता है। अब जैसे कि बैकअप बढ़ गया, दो से तीन से चार घंटे हमारा जो speaker चलेगा। लेकिन यहाँ पर क्या होगा कि एक battery को आप यूज कर सकते हैं, फिर अगर दूसरी battery को यूज करना है तो आपको इसी स्विच से यूज कर लेंगे और आप इसको दूसरी battery को कहीं और समय के लिए भी रख सकते हैं। क्योंकि आप ये भी ये भी सोचिए कि अगर आपकी पहली battery यहाँ पर चल रही है और वो अचानक से बिल्कुल पूरी तरीके से डाउन हो गई है तो दूसरी battery का भी आप इस स्विच से यूज कर सकते हैं। अब इसके कनेक्शन कैसे होंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं इसका जो कवर है वो बाहर निकाल देता हूँ। अब यहाँ पर देखिए मैंने क्या कर रखा है, दो battery को कनेक्ट कर रखा है। अब यहाँ पर क्या है, जो हमारा बोर्ड पे जो battery का देखिए ब्लैक वाला वायर जाता है, तो देखिए जो battery के जो ब्लैक वाले वायर हैं सारे, वो सारे एक जगह लगा देने हैं। देखिए battery के जो सारे ब्लैक वायर है वो सारे एक साथ लगा दिए मैंने, लेकिन यहाँ पर हमने जो चेंजिंग करा है वो चेंजिंग करा है battery के रेड वाले वायर पे, यानी कि बोर्ड से जो रेड वाला वायर आएगा battery का वो पहले लगेगा हमारी बीच वाली पिन पे, और ये जो हमारा लेफ़्ट और राइट जो है, यहाँ पर लेफ़्ट पे एक battery का पॉजिटिव और जो राइट वाला जो एक battery का पॉजिटिव। तो यहाँ पर लेफ़्ट और राइट जो है पॉजिटिव लगेंगे और जो battery का यहाँ से बोर्ड से जो battery का वायर आया पॉजिटिव वाला, वो हमारे बीच वाली पिन पे लगेगा। और जो ग्राउंडिंग वायर है वो हमारी सारी एक ही जगह कॉमन हो जाएगी, यहाँ पर एक ही जगह जुड़ जाएगी। अब इससे हो क्या रहा है कि जब मैं यहाँ पर बटन को नीचे की तरफ़ प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जो बोर्ड पे जो पॉजिटिव वायर है वो एक battery की जा रही है और जब दूसरी तरफ़ से प्रेस कर रहा हूँ तो battery की जो पॉजिटिव वायर है वो दूसरी battery से जा रही है। तो यहाँ पर सिंगल सिंगल battery यूज़ होगी। तो यहाँ पर इस तरीके से ये मैंने लगाया कि आप एक battery का यूज़ कर सकते हैं और अगर आप कहीं भी और इमरजेंसी में इसको चलाना चाहते हैं तो दूसरी battery का भी यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान कनेक्शन है, बहुत ही बढ़िया तरीके से आप लगा सकते हैं। देखिए बोर्ड का जो रेड वाला वायर है वो आपका बीच वाली पिन पे आ जाएगा और battery का जो लेफ़्ट और राइट जो हमारी पॉजिटिव वायर हो गई तो वो लेफ़्ट और राइट हमारी लग गई और जो ग्राउंडिंग वायर है वो सारी एक ही जगह कॉमन लग जाएगी। ये देखिए। तो दोस्तों मेरी ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल का आइकन को ज़रूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा। और दोस्तों ये आइडिया मेरा कैसा लगा मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना।